हेलो गाइज विल्कम बैक टो दी चैनल होप आप सब बहुत अच्छे होंगे तो अभी तो पहर हो गई है और नाश्टा मैंने कुछ खास किया नहीं से भूग लग रही है और कुछ बनानी का भी मन नहीं कर रहा है तो मैंने मही के पापा को बोला है चिकन होगाना कुछ तो आएंगे और चिकन बनाएंगे देखते हैं उनके हमां पर चिकन कैसा लगता है खाके तो आप भी वीडियो में बने रहिए और पसंद आए तो प्लीज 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 लाइक शेर अन सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा तो चलिए किचन में देखते हैं इसके लि अब मैं प्याज इसमें डाल देता हूं थोड़ी से नमक ताकि प्याज जल से गल जाए इसे कुछ देर तक पकने देंगे जब प्याज भुन जाएगा तब फिर इसमें हम क्या करेंगे चिकन को डाल देंगे अब हम इसमें चिकन डाल दिये चिकन डालने के बाद इसमें हम हल्दी एड कर देंगे नमक पहले ही मैं दे चुका हूं इसे चला देंगे उसके बाद से इसको ढख देंगे थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ देंगे लासन में छेल के रख लिया था उसे भी डाल दिया अब फिर से चला के उसे ढख देंगे मसाले में मैं देख लिए मिर्च सुखी मिर्च प्याज तेजपत्ता जीरा मिर्च होगे रहे उसे डाल दिया मिक्सर में कि अब सब्सक्राइब समाय इस परेंगे थोड़ी दिर में और फिर से बीच में चला दिए रिख में फिर से पानी हेड करना है ऐसके बाद है इसको मिक्सर में परेश्ट बना लेंगे इस और इसका प्रेश्ट बना लें अब रपना गया आई देखिए इधर चिकन बनने छोड़ दिया है अब जो है देखिए यहां मेरी पत्नी महरानी बैठी हुई है चिकन आज हम बना रहे हैं गाइस कैसा बन रहा है बताईएगा क्या चिकन खाना है मेरे आदका इसलिए तो बना दीजिए च्छा मूँ देखें किसा चिकन है चिकन ह मूँ आए सर्मा क्यों रहे हैं माही माँ मैं बताइए बताइए यह हां क्या हाई क्या तैसे मैसा जमा के दोता है देखिए गाइस देखिये ने परिसा छीकन देख लेते हैं से महाराज अ중 देखी यह भी यह गया था चीकन लगबख होने को है अभी मसाला नहीं डाले हैं इससे सुखा मेर्च और नमक खल्दी डाले हुए है लाज़ुन स्याद इसके लिए अलग से हम तो मसाला प्यार कर रही लिए है अब मसाला डाल देंगे बड़ी तर में अब देखे गई हमारा चिकन भुना गया है यह अच्छे से पक चुका है अब जह है हम इसमें क्या करेंगे मसाला एडि कर देंगे हमने उसके लिए जाहें पेश्ट बना लिया है आपको दिखा ही दिया पहले ही यह एक्चल में यह दो टाइम का मसाला है तो हम इसमें हाप गालेंगे अब कर दिया मैं इसमें थोड़ा सा धनिया पोर्डर डाल लेंगे दनिया पोर्डर है इसे चला देंगे इसके बाद देखिए इसे बढ़िया से चला देंगे अब हम क्या करेंगे फड़ा सा गेस को लोग करके हल्क मेडियम में में छोड़ देते हैं तो मसाला जब पक जाएगा तो फिरी से हम लोग खाएंगे तो आज हम जिम्मेदारी लिए थे कि आज हम चिकन बनाएंगे चावल बना दी थी मेरी वाइब होने देते हैं थोड़ी दिर देखिए इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे पांच मेंट हो गया है लगवा इसे हम चलाते रहेंगे इसे ही दो चार बार चला करके लगवा पन्दरा मिनेट 10-15 मिनेट तक इसे पकने देंगे मसoc को चिकन तुममेरा सिझी गया है और मसाला पखना ज्रोय है इसको हम अगे इसके साथ पक रहा है देखते हैं इतने दिर में हो जाता है दिखाते हैं फिर पका हुआ को चिकन पक रहा है तब तक हम सलाद बना लेते हैं इसमें हम खीरा लाके रखे हुए हैं तो खीरा को पहले हम मुझ काट के उसको नमक द्वारा थोड़ा से कर देंगे ताकि उसका ती खीरा कट चुका है अब हम इसे प्लेट में रख लिए देखिए हमारा चिकन तयार हो गया है मसाला देख इतना अच्छा से भून गया है बताईए दोस्तों कैसा बना है अब हम लोग इसे प्रोस लेंगे बस लाट भी काट लिये हैं अब क्या मतलब खीरा के समय अभी खीरा और नहीं तो नॉर्मल्ली आम लोग प्याज होगे रहा का इस्तमाल तो जरू करते हैं अधिक है चलिए मिलते हैं खाने में मेरा चिकन बन के रेडी हम लोग फैनेली जाली यह खाना बना लिया है अगर पसंद आया ऊगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा वीडियो को लाइक लाइक कर दिजेगा और दूसरे को भी शेयर कर दिजेगा खाना खाने थीजी हुचे थाइट लोगई औरॉप बाइ झाल झाल झाल